पिता द्वारा दिया गया इस गुरू मंत्र को डेविड मिलर ने अब तक अच्छे से याद रखा है हाल ही में खेली गई इंडिया वसिस साथ आफरिका टी ट्वेंटिया सीरीज का दूसरा मैच भारत ने जीता पर अपनी आतिशी पारी से सभी फैंस का दिल जीता मिलर ने ही स्कोर अन बीटन 106 अफ जस 47 दिलिवरीज स्माशिंग 7 शिक्स और 8 फोर्स विद इस य बिकेम फिर्स प्लेयर के पिता एक क्लब लेवल क्रिकेटर थे मिलर ने अपना अंतराश्ट्रिय डेब्यू 2010 में वेस्ट इंडीज के खिलाफ एक T20 मैच में किया था वे ही स्कोर्ड अ वैलिवल 33 ओन ओ स्लो विकेट इन 2011 मिलर वस साइन वाई किंग्स इलमें पंजाम एस रेप्लेस्मन पर डिमित्री मैसकरेनस पहली सीजन में मिलर को खिलने का मौका नहीं मिला और 2012 में उनका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा लेकिन IPL 2013 में दुनिया को देखने को मिला मिलर का किलर अफदार RCB के खिलाफ उन्होंने 38 गेंदों पर नाबाद 101 रन की तूफानी पारी खेल डाली उस सीजन 164.56 के स्ट्राइक रेट से मिलर ने 12 मैचों में कुल 418 रन बनाए 2014 और 2015 में भी मिलर ने अपना फॉर्म जारी रखा लेकिन उसके बाद उनके प्रदर्शन में गिरावट आ गई हाल ये था कि 2017 में 12.5 क्रोर्स पाने वाले मिलर को अगले सीजन पंजाब ने सिर्फ 3 करोड का कॉंट्रेक्ट दिया 2019 में वे रिलीज भी कर दिये गए 2020 और 2021 में मिलर राजस्थान रोयल्स का हिस्सा बने मात्रप 75 लाग के प्राइस टैग के साथ उन्हें ज्यादा खिलने का मौका भी नहीं मिला खुद मिलर ने ये कहा कि 2016 के बाद से IPL फ्रैंचाइस ने उन्हें ज्यादा बैक नहीं किया है He even thought about quitting the game However, fortunes changed for him in 2022 He scored 481 runs in 16 matches of IPL 2022 at a strike rate of 142.73 In the final over of Qualifier 1, Killer Miller was at his explosive best Gujarat required 16 runs and Miller looked at ease as he hit Prasid Krishna for 3 consecutive sixes to seal the deal for his team Gujarat captain Hardik Pandya after the match said A lot of people counted Miller out, but for us, he was always a match winner from the time we bought him at the auction Miller का ODIs में रेकोर्ट सबर्दस्त है In 147 matches, he has scored 3,614 runs at an average of 41.54 Hashi Mamla, Duplessis और De Villiers जैसे डिगगजों के बीच में Miller का रोल काफी underrated रह जाता था In 2016 versus Australia, Miller played one of his best knocks As he helped South Africa pull off the second highest ODI run chase of all time, smashing 118 not-out of 79 balls Miller अपनी आखरी 10 T20-I innings में 5 बार not-out रहे है Overall T20 international cricket में, death overs में Miller से ज्यादा runs किसी बल्ले बास ने नहीं बनाए है Australian conditions में खेले गए 2015 ODI World Cup में Miller impactful knocks खेल चुके हैं और जिस तरह से हाल में उनका form चल रहा है South Africa बेशक T20 World Cup प्रोफी के काफी करीब पहुँच सकती है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, sports की डागो like, share और subscribe करना ना भूले